हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? डिजिटल दुनिया के तमाम दोस्तों का मैं आरडी हार्दिक स्वागत करता हूं और मैं सभी लर्नर के लिए लाता हूं मैथ्स की बेहतरीन नॉलेज के साथ। और आज भी हम इस वीडियो में SIMPLIFICATION के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहां देखेंगे और वो क्वेश्चन है कॉमन लेने से रिलेटेड। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इंतजार मत करिए, सही समय कभी नहीं आएगा। जो भी संसाधन आपके पास अभी उपलब्ध हैं उन्हीं से लक्ष्य की ओर बढ़ते चलिए। तो हम ऐसी छोटी-छोटी नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए कंटिन्यूअसली करेंगे। बस आपको ये करना है कि डिजिटल दुनिया में आप रहते हैं तो सभी को पता होगा, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए और अपने साथियों तक भी इन बेहतरीन वीडियोस को पहुंचाते रहिए। तो चलिए कुछ कॉमन लेने से रिलेटेड क्वेश्चन हमने आपके लिए यहाँ डिजाइन करके लाए हैं और पिछली परीक्षाओं में वो आपसे पूछे गए हैं। कुछ स्टूडेंट्स के भी सवाल थे कि सर आप हमें उनके बारे में कुछ बताइए। ऐसी पूरी वीडियो, कंप्लीटली वीडियो हमने प्लेलिस्ट में डाल रखी है सरलीकरण की, आप प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। और हम से जुड़ने के लिए आपके लिए कमेंट में हमने तमाम हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक्स को पिन कर रखा है, तो आप कमेंट में जाइए और वहां कमेंट पिन कर रखा है, वहां से आप टेलीग्राम, व्हाट्सएप, अन्य हमारी ऐप कहीं भी मुझसे आप जुड़ सकते हैं, तो वो भी आप कर लीजिए। साथ ही साथ अब बढ़ते हैं हम अपने प्रश्न की ओर। तो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिखाते हैं और ये एक क्वेश्चन है जो आपको कॉमन लेने से रिलेटेड है। देखिए, वैसे आपको ये नजर आ रहा होगा कि यदि रूट थ्री बराबर one point seven three two हो, यानी रूट तीन का मान एक पॉइंट सात तीन दो हो, तो root one hundred forty seven minus one by four root forty eight minus root seventy five किसके बराबर होगा, यानी वर्गमूल में एक सौ सैंतालीस माइनस एक बटा चार रूट अड़तालीस माइनस रूट पिछहत्तर इसके बराबर क्या होने वाला है। तो देखिए दोस्तों, ऐसा जब भी क्वेश्चन आपके पास में आए तो आपको यहाँ कॉमन खींचना है। एक छोटी सी बात जान लीजिए कि जब भी वर्गमूल और घातों के बीच में प्लस या माइनस के चिन्ह आ जाएं तो किसी सेम संख्या का भाग सब जगह जा रहा हो उसको आप कॉमन खींचिए, और वो रूट में है तो रूट में ही कॉमन खींचिए और घातों में है तो घात में ही कॉमन खींचिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा घात वाला होने वाला है। देखिए कितना आसान क्वेश्चन था। रूट सैंतालीस रूट अड़तालीस और रूट पिछहत्तर में आपको ऐसा लगा कि कोई सेम संख्या का भाग जा रहा होगा तो उसमें थ्री का भाग कंप्लीटली जा रहा है। सभी नंबर तीन से डिविजिबल हैं तो आप यहाँ रूट तीन को कॉमन लीजिएगा। ध्यान ये रखिएगा कि रूट में ही कॉमन लें और बचने वाली संख्या रूट में ही बचेगी। तीन का भाग एक सौ सैंतालीस में आप लगा रहे होंगे तो आप कहेंगे सर 49 बार ये जाएगा। 50 का पहाड़ा आपको आता है 50 50 50 तीन बार, तो उनचास का पहाड़ा तीन बार बोलेंगे तो वो डेढ़ सौ से तीन कम आएगा। ऐसे आप उनचास का पहाड़ा बोल सकते हैं जब भी आवश्यकता पड़े। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, बेहतरीन नॉलेज आपको मिलने वाली है। 48 में से आप तीन का भाग देंगे, बाहर कॉमन निकालेंगे तो रूट सोलह आपके पास में बचेगा। फिर माइनस है, पिछहत्तर में से आप रूट तीन को कॉमन निकालेंगे तो रूट पिछहत्तर में आपको रूट में 25 मिलेगा। पच्चीस तीन पिछहत्तर, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद। अब आप कहेंगे सर रूट थ्री तो हमारे पास बाहर है ही, ब्रैकेट में आप सोल्व कर रहे होंगे तो रूट उनचास को आप सात कहते हैं, सात गुना सात से उनचास आता है। सेम ऐसे ही एक बटा चार को एज इट इज रखिए। रूट सोलह को आप कहते हैं सर चार और माइनस रूट पच्चीस को आप कहते हैं पांच, और इसी प्रकार से अब चार से आप चार को काट दीजिए तो यहां आपके पास में बचने वाला है कि रूट थ्री और फिर सेवन माइनस वन बचेगा यहां काट देने के बाद और माइनस फाइव ये रहेगा। Seven minus one minus five, तो आप कहेंगे सर सात में से माइनस का एक और माइनस का पांच, यानी माइनस माइनस के एक जगह जुड़ेंगे तो माइनस के छह बनेंगे, सात में से घटेगा तो यहां बचेगा एक और आपका उत्तर बनेगा रूट थ्री मल्टीप्लाई वन और हमारा फाइनल आंसर रहेगा रूट थ्री। और रूट थ्री की वैल्यू हमें क्वेश्चन में गिवन है 1.732, तो हमारा राइट आंसर ए ऑप्शन होता। देखिए बिल्कुल आसान क्वेश्चन था ये, तो ए ऑप्शन आप यहां से लगा देते तो आपका राइट आंसर हो जाता। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन था ये। कई बार बच्चों को ऐसा लगता है कि ये बहुत बड़ी बात है मैथमेटिक्स की, छोटी सी कि आप यहां पर कॉमन ले सकते हैं, तो फिर आपके लिए ये बहुत आसान था। चलिए बढ़ते हैं फटाक से, मैं एक क्वेश्चन और दिखा देता हूं। ऐसे छोटे वीडियो हम आपके लिए लाएंगे। आप कमेंट कर सकते हैं मुझे कि आपको कौन सा वीडियो अब आगे पढ़ना है, कौन सा टॉपिक आपको मेरे से सीखना है, उसे आप कमेंट कर सकते हैं। मैं उसकी वीडियो आपके लिए लेकर आऊंगा और उसमें आपको बहुत बेनिफिट होगा नेक्स्ट एग्जाम में। जो भी आपकी एग्जाम रही हो, मैथ्स को आप बहुत इजी तरीके से कर पाएंगे, ज्यादा से ज्यादा स्कोर उसमें कर पाएंगे यदि आपने हमारी वीडियो को बिल्कुल कंटिन्यूअसली और धैर्य से देखा तो। चलिए, यहां है तीन की पावर बीस, तीन की पावर तीस, तीन की पावर चालीस का औसत ज्ञात कीजिए। तो देखिए एवरेज क्या होता है, आपसे कोई कहे कि औसत क्या होता है तो एवरेज होता है राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। तो मैं यहां क्या करूंगा, मैं इन सभी को जोड़ूंगा और ये तीन संख्याएं हैं तो मैं तीन का भाग दूंगा। आप कहेंगे सर तीन की पावर बीस को जोड़ दीजिए, तीन की पावर प्लस करके तीस में, फिर आप जोड़ दीजिए तीन की पावर चालीस को इसमें। अब आप कहेंगे कि सर तीन को हम बीस बार गुणा नहीं कर सकते, लेकिन उसने ऑप्शन में कोई गुणा नहीं करवाया है, क्या आने वाला है? तो अब देखिए घातों के बड़ी बड़ी घातों वाली संख्याओं के बीच में प्लस या माइनस के चिन्ह आ जाएं तो आप कहेंगे कि इनको हम कोई ना घात का नियम लगा सकते हैं ना इन्हें जोड़ सकते हैं, तो क्या कर सकते हैं? गुणा आ जाए बीच में तो घातें जुड़ जाती हैं, भाग आ जाए तो घातें घट जाती हैं, लेकिन प्लस माइनस आ जाए तो घातें जुड़ती घटती नहीं है, सिर्फ कॉमन आता है। ये ध्यान रखिएगा, जब भी घातों के बीच में प्लस माइनस का चिन्ह आ जाए बड़ी बड़ी घात संख्याओं के बीच में, तो आप वहां कॉमन पिक कीजिएगा, सवाल आपका फुर्ती से और जल्दी से हो जाएगा। चलिए, तो मुझे तीन को काटना है तो मैं यहां से तीन कॉमन लेता। अब आप कहेंगे सर तीन बीस बार गुणा है, उसमें से एक तीन बाहर मैंने कॉमन खींच लिया तो तीन की पावर उन्नीस मेरे पास बचेगा। फिर तीन की पावर तीस में से मैंने तीन कॉमन ले लिया तो तीन की पावर उनतीस यहां बचेगा। फिर तीन की पावर चालीस में से एक तीन मैंने बाहर ले लिया, यानी तीन की पावर एक बाहर ले लिया तो अंदर बचेगा थर्टी नाइन। और अब आपका सवाल फाइनल फेज में आ गया। यहां से मैं नीचे जो तीन है ऊपर वाले तीन से काट रहा होता तो मेरा जो उत्तर बचता तीन की पावर उन्नीस प्लस तीन की पावर उनतीस प्लस तीन की पावर उनचालीस, तो मेरा राइट आंसर डी रहा होता। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन थे ये, और आपने देखा कि किस प्रकार से इनको आप एग्जाम में, यदि आपको मैथ्स कम भी आती है तो भी ऐसे क्वेश्चन थे जिनको आप बहुत बेटर तरीके से वहां कर सकते थे, बनिस्पत आप इन्हें देखे हुए होने चाहिए थे। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे जो भी वीडियो आए वो आपको कंटिन्यूअसली मिलते रहे और आप तक नोटिफिकेशन चला जाए, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी आप यूट्यूब को इस्तेमाल करते होंगे तो तुम्हें पता होगा कि बेल आइकन प्रेस करना होता है, लाइक शेयर सब्सक्राइब से हमें एक मोटिवेशनल ऊर्जा मिलती है और आपका सपोर्ट शो होता है, तो वो भी आप करते रहिएगा। और कौन सा टॉपिक आपको पढ़ना है वो हमें कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मैं नेक्स्ट वीडियो उसी के लिए लाऊं। इस प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए अब कंटिन्यूअसली आती ही रहेगी। तो ख्याल रखिएगा अपना, खुश रहिएगा और हमारे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लिंक हैं वो नीचे कमेंट में पिन है, चेक कीजिए कमेंट को और हंसते मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।